मेश राशी रात तक का समय और शांती से काथ लीजे उसके बाद समय बेतर होना शुरूर होगा दिन में घुस्से से बचें और किसी को बिना गहराई से जाने समझे कुछ नहीं कहेंगा एक सावधानी ज़रूर बरतियेगा प्रतिश्ठा को लेके दिन बहुत अच्छा नहीं इसने थोड़ा से ध्यान रखें और एक छोटा सा उपाय कर लें इस दिन आप उन रुद्राय नमा का जब करें फिर अपने काम पर जुटें ब्रिश्व राशी मन थोड़ा व्याकुल रहेगा छोटे बाई मेनों से भेट हो सकती है मुलाकात हो सकती है और वह लाप्रद भी रहेगी लेकिन भागे के रस्ते बंद नहीं होंगे इसलिए चंता ना करें बस एक सावधानी रखें इस दिन जटके से वजन मत उठाईए और अपने स्वास का थोड़ा सा ध्यान जरूर रखेगा उपाई क्या करना है इस दिन आटे का दान आवशक करें मित और नाशी धन को लेके इस दिन बहुत अच्छा नहीं है साथी साथ अपने मूँ दान और गले का भी ख्याल लखना होगा जिन लोगों को पेट का इनक्रेक्शन जाता है वह भी ध्यान रखें एक सावधानी इस दिन बहुत आवशक है इस दिन रिश्तेदारों से आपको हो सकती है ध्यान रखके चलने की जरूरत है एक साथानी विशेश रूप से भरतनी है इस दिन पार्टनर्शिप में मत जुड़िएगा उपाय क्या करना है दिन को बहुतर बनाने के लिए दूद का दन अवश्य करें अपने काम पर जुटें वो सब ठीक करेंगे सिंग राशी कुछ परिशानी आज आ सकती है कुछ ध्यान रखके चलने की जरूरत है आप अपने स्वास की तरफ से भी थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा अपने पिता के साथ मतभेद ना हो इस बात का ध्यान रखें और उनके स्वास का भी ध्यान रखें एक साथधानी यद या अपने इन संबंद में हैं विवा करना चाहते हैं वहां कोई परिशानी ना हो आपके विवार के कारण ये ध्यान रखें उपाय क्या करना है इस दिन को बेतर बनाने के लिए गयत्रुई का जब कीजिए फिर अपने काम पर जुठिये प्रवसर ठीक करेंगे कन्य अनाशी ये दिन लाब में कमी कर सकता है ध्यान रखके चलने की जुरूद है खास तोर से यदि आप एकाउंट से संबंद देते हैं या आप कुछ महतपूर कागज लेकर इधर उधर जा रहे हैं तो विशेश रूप से ध्यान रखेंगा साथधानी इस दिन आप अपने पेट पीट और पैर का विशेश ध्यान रखेंगे साथी साथ प्रीम संबंदों का भी बहुत ध्यान रखकर चलने की जुरूद है एक उपाय कर लीजेगा इस दिन ओम नमश्यवाय का जब अवश्य करें तब अपना दिन शुरू करें तुला राशी जलबाजी में कोई डिसिशन मत लीजेगा खास तौर से यदि किसी से आपको रिष्टा जोड़ना है तो दुक्सान हो सकता है विवासंबंदी बात करने के लिए अकेले ना निकले इस दिन के एक विश्य साफधानी है इस दिन प्रतिश्ठा को हनी हो सकती है और पुरुशों को इस तरियों और इस तरियों से पुरुशों को परिशानी हो सकती है उपाई क्या करेंगे इस दिन को बेतर बनाने के लिए पक्षों को दाना पानी दीजे और दही का दान साफधानी के जरूरत है छोटे भाई वहनों से संबंद आपके खराब ना हो इस बात का विशेश रूप से ध्यान रखें बाकी कुल्मिला के दिल ठीक है चिंता ना करें एक साफधानी जरूर बरतनी पड़ेगी और वो है धन को लेकर आप यह दियात्रा में जा रहे हैं तो अपना धन बहुत सुरक्षित रखिएगा उपाए क्या करना है इनको बेतर करने के लिए ओम अंगार का इनमहा का जब करें फिर अपने काम पर जुटें पर उसे सब ठीक करेंगे धनो राशी इस समय आपके लिए थोड़ा सा प्रत्कूल दिखाई दे रहा है स्वास को लेकर विशेश अलर्ट रहिएगा साथी साथ प्रेम समंदों में कोई दिक्कत ना आ जाए या यात्रा में कोई परशानी ना हो जाए ध्यान रखें साथानी इस दिन किसी को धन मद दीजेगा उपाय क्या करना है इस दिन को बेतर बनाने के लिए हल्दी और बेसंकादान जरू करते हैं मकर राशी यह दिन अच्छा नहीं है दुर्गटना के संकेट मिल रहे हैं इसलिए थोड़ा समल के दोड़े भागे या फिर वाहन चलाते वक्त भी अपना बहुत ज़़ादा ध्यान रखें सावधानी इस दिन किसी को धन मत दीजेगा और एक कुपाय कर लीजे इस दिन ओम रुद्राय नमा का जब करते हुए अभिश्वेक कीजे शुवलिंग का उसके बाद अपने काम पर चुटिए और उस सब ठीक करेंगे कुम राशी दिन थोड़ा सा कमजोर नजार आ रहा है इस दिन आपकी प्रतिष्ठा पर कोई आज आ सकते हैं पिताजी के साथ मदबेद हो सकते हैं या उनके हेल्थ में थोड़ी सी कुछ गरबर हो सकती है भ्यान से चलिएगा इस दिन की विशेश सावधानी है यात्राओं में यदि आप यात्रा में जा रहें तो अपना धन यदि छोटे बच्चे हैं तो उनका और अपने स्वास का भी बहुत ध्यान दखें उपाई क्या करेंगे इस दिन को बेतर बनाने के लिए सूरे को जल दीजे और आज सफेद कपड़े पहलिएगा यदि वो संभब नहीं होगी भागयपक्ष ठीक है यद भी बाधाओं के बाद ही कोई कारे होगा आपको जातरा में ध्यान रखना होगा आपको अपनी संतान यदि हैं तो उसका बहुत ज़्यादा रखना होगा और साथी साथ अपने प्रेम संबंदों का भी ध्यान लखेंगा एक सावधानी इस ABP News आपको रखे आगे